हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल greatpathshala में। तो आज की कक्षा में हम हिंदी के महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करेंगे जिसका नाम है विकारी शब्द। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो जैसा कि हम लोगों के सामने स्क्रीन पर लिखा हुआ है विकारी शब्द, ठीक है। तो सबसे पहले हमें ये जानना है कि आखिर ये विकारी शब्द होते क्या हैं। तो कल की कक्षा में आपके लिए पिछली वीडियो में आप लोगों के लिए बताया है कि विकारी शब्द ऐसे शब्द होते हैं जिनमें या तो लिंग या फिर वचन या फिर कारक या काल के आधार पर परिवर्तन हो जाता है। तो ऐसे सभी शब्द क्या कहलाते हैं? विकारी शब्द। तो आइए एक बार लिख देते हैं इनके बारे में कि विकारी शब्द क्या होते हैं। यदि आपसे पूछ लिया जाए कि विकारी शब्द क्या होता है तो आप लोग बता देना, ऐसे शब्द ऐसे शब्द जिनमें जिनमें लिंग, वचन, कारक और काल के आधार पर आधार पर परिवर्तन परिवर्तन हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है। ठीक है, तो आपके लिए बता दिया कि विकारी शब्द क्या होते हैं। तो ऐसे सभी शब्द विकारी शब्द कहलाएंगे यदि इनमें क्या है, या तो कारक के आधार पर या फिर लिंग के आधार पर या वचन के आधार पर या फिर काल के आधार पर परिवर्तन हो जा रहा हो। ठीक है, जैसे अगर हम उदाहरण के तौर पर समझे तो जैसे अगर हम बात करें लड़का की, तो लड़का का यदि हम लिंग परिवर्तन करें तो उसके लिए क्या बोल देंगे? लड़की बोल देंगे। ठीक है, और यदि हमें क्या है इसका वचन परिवर्तन करना है तो वचन परिवर्तन के लिए लड़का का बहुवचन क्या हो जाएगा? लड़को। तो लड़का शब्द में क्या है, विकार उत्पन्न हो रहा है, तो जहाँ विकार उत्पन्न हो जाता है तो ऐसे शब्द कहलाते हैं विकारी शब्द। अगर हम हिंदी में बात करें विकारी शब्दों की, तो हिंदी में जो विकारी शब्दों की संख्या होती है वो कितनी होती है? चार। इनकी संख्या इनकी संख्या चार होती है। विकारी शब्दों की संख्या कितनी मानी गई है? चार। इनकी संख्या चार होती है। अब ये कौन कौन से होते हैं? सबसे पहला होता है संज्ञा। सबसे पहला क्या है? संज्ञा। दूसरा कौन सा है? सर्वनाम।
तीसरा कौन सा है? विशेषण। चौथा क्या है? क्रिया। चौथा क्या है? क्रिया। तो आप लोगों से जो क्वेश्चन करेगा वो इस प्रकार से करेगा कि चार ऑप्शन आपके लिए दिए हुए होंगे, उनमें से पूछ लेगा कि इनमें से कौन सा विकारी शब्द का भेद नहीं है। तो विकारी शब्द के कितने भेद होते हैं? चार। पहला कौन सा है? संज्ञा। दूसरा कौन सा है? सर्वनाम। तीसरा कौन सा है? विशेषण। चौथा कौन सा है? क्रिया। आइए एक एक करके अब हम इनके बारे में विस्तार से अध्ययन करते हैं। तो सबसे पहले जो आज का हमारा टॉपिक है वो क्या है? विकारी शब्दों के अंतर्गत संज्ञा। तो आगे आइए बढ़ते हैं हम लोग संज्ञा की ओर। हम लोग जो चर्चा करेंगे वो किस पर करेंगे? संज्ञा पर। तो हेडिंग हम लोग डाल ले रहे हैं संज्ञा। अंग्रेजी में से बोलते हैं noun. अंग्रेजी में संज्ञा के लिए क्या बोलते हैं? noun. अब यदि आपसे बात की जाए कि संज्ञा क्या होती है, तो हम लोग सभी जानते हैं, पिछली कक्षाओं में हम लोग पढ़ चुके हैं कि संज्ञा का मतलब होता है ऐसे शब्द जो या तो किसी प्राणी या फिर क्या वस्तु या फिर स्थान या भाव का क्या कराते हैं, बोध कराते हैं। ऐसे सभी के सभी शब्द क्या कहलाते हैं? संज्ञा कहलाते हैं। तो लिख दे रहे हैं एक बार संज्ञा के बारे में कि संज्ञा क्या होती है। ऐसे विकारी शब्द, क्योंकि इनमें क्या है, विकार उत्पन्न हो रहा होगा, ऐसे विकारी शब्द जो किसी किसी प्राणी या फिर वस्तु या स्थान या भाव का बोध कराते हैं, का बोध कराते हैं, कॉमा संज्ञा शब्द कहलाते हैं, संज्ञा शब्द कहलाते हैं। ठीक है, तो यदि आपसे क्वेश्चन किया जाए कि संज्ञाएँ क्या होती हैं, तो हम लोग आसानी से बता सकते हैं कि संज्ञा ऐसे शब्द होते हैं या तो जो क्या करते हैं, किसी प्राणी के नाम का बोध कराते हैं। प्राणी का नाम जैसे राम हो सकता है, मोहन हो सकता है, श्याम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, या फिर क्या है, किसी वस्तु के स्थान, वस्तु का बोध करा देंगे। वस्तु क्या हो सकती है, जैसे किसी किताब का नाम हो सकता है, कुर्सी हो सकती है, टेबल हो सकती है, वृक्ष हो सकते हैं। तो ये सभी क्या है, हमारे वस्तुएं हैं, ठीक है। या फिर स्थान हो सकता है, स्थान में किसी शहर का नाम हो सकता है, जैसे आपसे कह दिया जाए रामपुर हो गया, ठीक है, दिल्ली हो गया, बरेली हो गया, ये हमारे क्या हैं, स्थान के नाम हैं। या फिर क्या है, भाव का बोध कराया जा सकता है। भाव का मतलब क्या है, भाव अदृश्य होते हैं, ठीक है। जैसे आपसे कह दिया जाए अमीरी है या फिर गरीबी है, ये सभी क्या हैं, भाव हैं। तो संज्ञा ऐसे शब्द होते हैं जो या तो किसी प्राणी के लिए या फिर वस्तु के लिए या फिर स्थान या भाव का क्या कराते हैं, बोध कराते हैं। क्या कहलाते हैं ऐसे सारे शब्द, संज्ञा कहलाते हैं, ठीक है। अगर हम लोग बात करें हिंदी में कि हिंदी में कुल संज्ञाएं कितने प्रकार की होती हैं, तो हिंदी में जो कुल संज्ञाओं के भेद होते हैं वो कितने माने गए हैं, तीन। हिंदी में संज्ञाओं के कुल कितने भेद होते हैं, तीन। तो लिख दे रहे हैं इसके कुल तीन भेद होते हैं, इसके कुल तीन भेद होते हैं। आपसे यदि क्वेश्चन में पूछ ले कि संज्ञा के कितने भेद होते हैं, तो आप लोग आसानी से बता सकते हो कि संज्ञा के कुल कितने भेद होते हैं, तीन, ठीक है। आइए देखते हैं कौन कौन से तीन भेद हैं। पहला जो संज्ञा का भेद है वो होता है व्यक्ति, व्यक्ति वाचक संज्ञा। दूसरा भेद है जाति वाचक संज्ञा। तीसरा जो संज्ञा का भेद है वो हो जाएगा भाववाचक संज्ञा। तो ये क्या है, संज्ञा के तीन प्रकार हैं। तीनों प्रकार संज्ञा के कौन कौन से हैं, सॉरी संज्ञा के तीनों प्रकार कौन कौन से हैं। पहला हो जाएगा व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरी संज्ञा कौन सी हो जाएगी, जातिवाचक संज्ञा, तीसरी संज्ञा कौन सी हो जाएगी, भाववाचक संज्ञा, ठीक है। ये जो संज्ञा के तीन भेद हैं, इनमें से पहले जो दो भेद हैं संज्ञा के, ये होते हैं हमारे कैसे, मूर्त रूप में। कैसे रूप में होते हैं, मूर्त रूप में। मूर्त रूप में होने का मतलब है इनके लिए हम आसानी से देख सकते हैं, इनके लिए आसानी से देखा जा सकता है, आसानी से देखा जा सकता है, ठीक है। जबकि जो संज्ञा का अंतिम वाला भेद है, संज्ञा का जो अंतिम वाला भेद है, तीसरा भेद, ठीक है, ये संज्ञा कैसी होती है, ये संज्ञा होती है अमूर्त संज्ञा।
अमूर्त संज्ञा। हिंदी में यदि किसी शब्द के आगे आ लग जाता है तो आ का मतलब हो जाता है नहीं। तो मूर्त का मतलब क्या होता है? जो दिखाई दे जाए। तो अमूर्त का मतलब क्या हो जाएगा? जो स्पष्ट दिखाई ना दे। स्पष्ट दिखाई ना देने का मतलब है जिसके लिए हम केवल महसूस कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए हम बोल देंगे, ठीक है, ये देखा नहीं जा सकता, देखा नहीं जा सकता है। तो इसको हम केवल और केवल क्या करेंगे? फील करेंगे, महसूस करेंगे। ठीक है, तो ये क्या हो गए संज्ञा के तीन भेद। पहले दूसरे कौन से हैं? मूर्त रूप में मिलती हैं संज्ञाएं। तीसरी वाली जो संज्ञा है वो कैसे रूप में मिलती है? अमूर्त रूप में। आइए एक एक करके सभी संज्ञाओं के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहला जो संज्ञा का भेद है वो क्या है? व्यक्ति वाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब आपके लिए बता दिया कि संज्ञा का मतलब क्या होता है। संज्ञा का मतलब होता है ऐसे विकारी शब्द जो किसी प्राणी या वस्तु या स्थान, ठीक है, या भाव का क्या कराते हैं, बोध कराते हैं, वो सारे के सारे क्या कहलाते हैं, संज्ञा कहलाते हैं। ठीक है, अब इनमें से हमें चूज करना है कि कौन से ऐसे शब्द होंगे जो व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएंगे। तो हम लोग बता सकते हैं कि ऐसे विकारी शब्द, ऐसे विकारी शब्द जो शब्द जो किसी प्राणी या वस्तु या स्थान के नाम का नाम का बोध कराते हैं, नाम का बोध कराते हैं, कराते हैं, कॉमा व्यक्तिवाचक संज्ञाएं कहलाती हैं। ठीक है, तो व्यक्तिवाचक संज्ञा का मतलब क्या हो जाएगा? ठीक है, व्यक्तिवाचक संज्ञा का मतलब हो जाएगा ऐसे संज्ञा शब्द जो या तो किसी पर्सनल प्राणी के नाम की ओर, या फिर क्या है पर्सनल किसी स्थान की ओर, या फिर क्या है पर्सनल किसी पर्सनल किसी स्थान के नाम का, या फिर पर्सनल किसी वस्तु के नाम का क्या करा रहे होंगे, बोध करा रहे होंगे। तो ऐसे सभी शब्दों के लिए हम क्या कह देंगे, व्यक्तिवाचक संज्ञा। जैसे यदि हम उदाहरण की बात करें, उदाहरण की बात करें जैसे यदि हम लोग उदाहरण की बात करें तो उदाहरण में हम लोग बता देंगे कि कोई प्राणी है, प्राणी का नाम क्या हो सकता है? राम हो सकता है, ठीक है, श्याम हो सकता है, मोहन हो सकता है। ये क्या है? प्राणियों के नाम हैं। और प्राणियों के जो नाम है वो किसके अंतर्गत आते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा में। ठीक है, ऐसे यदि हम बात करें किसी वस्तु का नाम, तो वस्तु में क्या हो सकता है? पुस्तक हो सकती है। ठीक है, पुस्तकों के हम नाम लिख दे रहे हैं, जैसे पुस्तकों में रामायण पुस्तक हो सकती है, महाभारत पुस्तक हो सकती है, महाभारत पुस्तक हो सकती है। ठीक है, या फिर ऐसे ही हम बात करें स्थान की बात, तो स्थान में क्या हो सकता है? शहर का नाम हो सकता है किसी, जैसे दिल्ली हो गया, बरेली हो गया, या फिर आगरा हो गया। ठीक है, ये सभी क्या है? स्थान के नाम हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ऐसे संज्ञा शब्द जो किसी या तो प्राणी की ओर, ठीक है, या फिर क्या है किसी स्थान की ओर, या फिर क्या है किसी वस्तु के नाम की ओर इशारा प्रकट करते हैं, ऐसे सभी संज्ञाएं हमारी कहलाती हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब आप लोग इन उदाहरणों को देख रहे होंगे तो एक बात यहाँ से स्पष्ट है कि जो राम शब्द है वो क्या है? एक वचन है। श्याम भी क्या है अपने आप में? एक वचन है। मोहन भी क्या है? एक वचन है। रामायण भी क्या है? एक वचन। ऐसे ये जो सारे के सारे शब्द हैं वो क्या है? एक वचन में है। अगर हम लोग इनका क्या है बहुवचन करना चाहें तो इनका बहुवचन में परिवर्तित नहीं कर सकते हैं। जैसे राम का बहुवचन नहीं बनेगा, रामायण का बहुवचन नहीं बनेगा। तो यहाँ से एक बात हमारी स्पष्ट होती है ये जो व्यक्तिवाचक संज्ञाएं होती हैं वो सदैव किस में होती हैं? एक वचन में होती हैं, और इनका हम कभी भी बहुवचन में परिवर्तित नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो लिख दे रहे हैं पॉइंट डाल के हम लोग कि व्यक्तिवाचक संज्ञाएं सदैव व्यक्तिवाचक संज्ञाएं, व्यक्तिवाचक संज्ञा सदैव एक वचन में, सदैव एक वचन में प्रयुक्त होती हैं, सदैव एक वचन में प्रयुक्त होती हैं, कॉमा तथा इनका इनका बहुवचन नहीं होता है, बहुवचन नहीं होता है। तो आपके लिए यदि पहचानने के लिए दे दिया जाए कोई प्रश्न कि आपके लिए पहचानना है कि इनमें से कौन सी संज्ञा व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी, तो आप लोगों के लिए क्या करना है, सीधे उसका बहुवचन बना के देखना है। यदि उसका बहुवचन नहीं बन रहा है तो मतलब हो जाएगा कि ये जो संज्ञा है वो कौन सी हो जाएगी, व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो ये जो व्यक्तिवाचक संज्ञा होती हैं वो सदैव कौन से वचन में प्रयुक्त होती हैं, एक वचन में। आइए आगे बढ़ते हैं संज्ञा के दूसरे भेद की ओर। संज्ञा का जो अगला भेद है वो क्या है, जातिवाचक संज्ञा। संज्ञा का जो दूसरा भेद है वो क्या है, जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा। जैसे व्यक्तिवाचक संज्ञा में हमें पता था कि सीधे सीधे क्या है, व्यक्तियों के नाम है या फिर स्थानों के नाम है या फिर वस्तुओं के नामों का बोध हो रहा था। ऐसे यहाँ पर स्पष्ट हो रहा है जाति, इसका मतलब क्या है, संज्ञाओं से किसका बोध हो रहा है, किसी पर्सनल जाति का बोध हो रहा होगा। ठीक है, तो अगर कहीं भी क्या है जाति का बोध हो रहा होगा तो हम लोग समझ जाएंगे वहां पर संज्ञा कौन सी हो जाएगी, जातिवाचक संज्ञा। तो आइए इसके लिए लिखते हैं कि ऐसे विकारी शब्द, ऐसे विकारी शब्द जो किसी प्राणी या वस्तु या किसी प्राणी, वस्तु या स्थान की जाति का बोध कराते हैं, जाति का बोध कराते हैं, बोध कराते हैं, कराते हैं, कॉमा जातिवाचक संज्ञाएं कहलाती हैं। तो जातिवाचक संज्ञा का मतलब क्या है, ये या तो किसी क्या है वस्तु की या फिर स्थान की या फिर प्राणी की क्या है जाति का बोध करा देंगे। तो ऐसे शब्दों के लिए हम लोग क्या बोल देंगे, जातिवाचक संज्ञा। ठीक है, अब हिंदी में क्या होता है कि हिंदी में जो जातिवाचक संज्ञा है इसके लिए पुनः आगे कितने भागों में बांट दिया गया है, दो भागों में। जातिवाचक संज्ञा है इसके भी कितने भेद माने गए हैं, दो। ठीक है, पहला जो भेद हो जाएगा इसका वो हो जाएगा द्रव्यवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा। दूसरा जो इसका भेद हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, समूहवाचक, समूहवाचक या समुदायवाचक या समुदायवाचक संज्ञा, वाचक संज्ञा। तो आपके लिए बता दिया कि जातिवाचक संज्ञाएं क्या होती हैं। जातिवाचक संज्ञाओं में किसी पर्सनल जाति का बोध कराया जाता है। ठीक है, जैसे यदि हम उदाहरणों की बात करें, फॉर एग्जाम्पल जातिवाचक संज्ञा में यदि हम उदाहरणों की बात कर रहे हैं, ठीक है, जैसे अभी आप लोगों के लिए बताया था कि नाम बताए थे व्यक्तिवाचक संज्ञा में राम, मोहन या सोहन, ये किसके उदाहरण थे, व्यक्तिवाचक संज्ञा के, क्योंकि इनके बहुवचन नहीं बन रहे थे। तो हमने अब क्या दिया, आदमी। क्या कह दिया, आदमी। अब आदमी का मतलब क्या है कि आदमी में कोई भी हो सकता है, राम भी हो सकता है, मोहन भी हो सकता है, सोहन भी हो सकता है। इसका मतलब क्या है, राम, मोहन, सोहन, इन सभी की जाति का जो बोध करा रहा है वो कौन सा शब्द करा रहा है, आदमी करा रहा है। इसका मतलब जो आदमी शब्द है वो कौन सी संज्ञा हो जाएगी, जातिवाचक संज्ञा। इसमें क्या है, सभी प्रकार के आदमी आ जाते हैं। ठीक है, वैसे भी अगर हम पहचान करना चाहें तो हम बता देंगे कि जो आदमी शब्द है इसका अगर बहुवचन बनाए तो क्या हो जाएगा, आदमी हो। तो अगर जिसका बहुवचन बन जाता है तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा तो नहीं रहती है। अगर व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं बनेगी तो फिर कौन सी हो सकती है, जातिवाचक संज्ञा हो सकती है। बाकी यदि हम बात करें, ठीक है, दृश्य रूप में ये जो व्यक्तिवाचक संज्ञा और जातिवाचक संज्ञा होती है ये कौन से रूप में दिखाई देती है, दृश्य रूप में। अर्थात ये कैसे होती है, चित्र इनका बन जाता है। तो आदमी सभी लोगों ने देखने हैं, ठीक है, तो इसका क्या है, इमेज बन गई, इसका मतलब ये कौन सी संज्ञा हो जाएगी, जातिवाचक संज्ञा। ऐसे यदि बात हम कर दें नदी, अगला जो उदाहरण है वो क्या लिखा हुआ है, नदी।
अब नदी में भी क्या है, कोई सी भी नदी हो सकती है, गंगा भी हो सकती है, यमुना भी हो सकती है, गोदावरी भी हो सकती है, कृष्णा भी हो सकती है। तो इन सभी नदियों की क्या है, ये जाति है, ठीक है। ये जो व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत नदियां थी गंगा यमुना, ठीक है, इन सभी की जो जाति है उसके लिए हमने क्या कह दिया, नदी। अब वो कोई सी भी नदी हो सकती है, इसका मतलब नदी शब्द भी हमारा क्या हो जाएगा, जातिवाचक संज्ञा। बाकी उदाहरण के तौर पर अगर हम चेक करना चाहें कि कैसे करके इसमें नदी में जातिवाचक संज्ञा होगी, तो सबसे पहले हम ये देखना चाह रहे हैं इसका बहुवचन बनता है या नहीं बनता है। तो नदी का बहुवचन क्या होता है, नदियां, तो बहुवचन बन गया, इसका मतलब ये क्या है, जातिवाचक, जातिवाचक संज्ञा हो जाएगी, ठीक है। बाकी हम एक उदाहरण और भी चेक कर रहे हैं कि जैसे आपके लिए बोला नदी, तो नदी तो सभी लोगों ने देखी है, देखने का मतलब क्या है, ये कैसी होगी, दृश्यवाचक संज्ञा होगी, ठीक है। दृश्यवाचक कहने का मतलब है मूर्त संज्ञा होगी। अब मूर्त में भी दो प्रकार की आती हैं, या तो व्यक्तिवाचक या फिर जातिवाचक, ठीक है। व्यक्तिवाचक होता है यदि बहुवचन नहीं बनता, लेकिन इसका तो बहुवचन बनना है, इसका मतलब जो नदी शब्द है वो भी हमारा क्या हो जाएगा, जातिवाचक संज्ञा। ऐसे यदि बात कर दें पर्वत, पर्वत, अब पर्वत में भी क्या है, किसी एक किसी पर्सनल पर्वत का नाम नहीं ले रहा है, ठीक है। बहुत सारे पर्वतों की प्रजातियां हैं, उनके लिए हमने क्या कह दिया है, पर्वत कह दिया है। तो सभी जातियों के लिए हमने क्या कह रहे हैं, पर्वत कह रहे हैं। इसका मतलब पर्वत में भी हमारी कौन सी संज्ञा हो जाएगी, जातिवाचक संज्ञा। अब इसके लिए अगेन हम चेक करने जा रहे हैं कि व्यक्तिवाचक संज्ञा है जातिवाचक संज्ञा, तो पर्वत का बहुवचन क्या हो जाएगा, पर्वत हो जाएगा। तो जैसे ही बहुवचन बदला, इसका मतलब ये संज्ञा कौन सी हो गई, जातिवाचक संज्ञा, ठीक है। और यदि आपके सामने उदाहरण देना चाहें तो कह देंगे पेड़। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पेड़, पेड़ शब्द में कौन सी संज्ञा है, अब वो पेड़ किसी का भी हो सकता है, आम का हो सकता है, नीम का हो सकता है, बबूल का हो सकता है। इसका मतलब ये जो पेड़ शब्द है वो क्या है, सभी वृक्षों की जातियों के लिए प्रदर्शित कर रहा है। इसका मतलब पेड़ शब्द में कौन सी संज्ञा हो जाएगी, जातिवाचक संज्ञा। अब ये जो जातिवाचक संज्ञा होती है हिंदी में वो कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की। पहला वाला जो इसका भेद है वो कौन सा है, द्रव्यवाचक संज्ञा। दूसरा इसका भेद कौन सा है, समूहवाचक या समुदायवाचक संज्ञा। समूहवाचक या समुदायवाचक संज्ञा। अब ये द्रव्यवाचक संज्ञा क्या होती है, द्रव्यवाचक संज्ञा का मतलब होता है ऐसे विकारी शब्द, ऐसे विकारी शब्द जो द्रव्य का बोध कराते हैं, ऐसे विकारी शब्द जो द्रव्य का बोध कराते हैं, ऐसे विकारी शब्द जो द्रव्य का बोध कराते हैं, कॉमा द्रव्यवाचक संज्ञाएं कहलाती हैं, ठीक है। तो इसमें लिख देंगे कि ये किसका बोध कराते हैं, द्रव्य का। द्रव्य का मतलब क्या है, द्रव्य का मतलब हो सकता है कि इसमें या तो कोई क्या होगा, ठोस होगा, या फिर क्या होगा, द्रव, या फिर क्या होगा, द्रव, ठीक है, लिक्विड जिसमें बहने का गुण पाया जाता हो। तो ऐसी हमारी संज्ञाएं क्या कहलाएंगी, द्रव्यवाचक संज्ञाएं, ठीक है। यदि उदाहरण की बात करें, फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपसे कह दिया जाए पेट्रोल, तो पेट्रोल क्या है? एक द्रव है, बहने का गुण पाया जाता है, ठीक है। द्रव होने के कारण यहाँ पे जो संज्ञा है वो कौन सी हो जाएगी? द्रव्यवाचक संज्ञा। ऐसे ही आपसे कह दिया जाए सोना, सोना क्या है? एक धातु है, कैसी अवस्था में पाई जाती है? ठोस अवस्था में पाई जाती है। इसके कारण ये भी कौन सी संज्ञा हो जाएगी? द्रव्यवाचक संज्ञा है। ऐसे ही आपसे बात किया जाए दूध या फिर पानी, तो दूध या पानी ये भी कैसी अवस्था में होते हैं? ये भी हमारे कैसे होते हैं? द्रव अवस्था में होते हैं। तो द्रव अवस्था में होने के कारण ये भी कौन सी संज्ञा हो जाएगी? द्रव्यवाचक संज्ञा। ऐसे ही आपसे कह दिया जाए तेल, तेल कैसी अवस्था में होगा? द्रव अवस्था में होगा। इसका मतलब कौन सी संज्ञा होगी? द्रव्यवाचक संज्ञा। या फिर आपसे कह दिया जाए आटा या घी या नमक, ये भी हमारी कौन सी संज्ञाएं हो जाएंगी? द्रव्यवाचक संज्ञाएं, ठीक है। तो द्रव्यवाचक संज्ञा का मतलब क्या होता है? ऐसे विकारी शब्द या फिर ऐसे संज्ञा शब्द जो किसी द्रव्य का बोध, द्रव्य पदार्थ का बोध कराते हैं, कॉमा द्रव्यवाचक संज्ञाएं कहलाती हैं। इसके उदाहरण देख लिए हम लोगों ने, पेट्रोल, सोना, ठीक है, दूध, पानी, तेल, आटा, घी, नमक या फिर लोहा, ये सभी किसके अंतर्गत आएंगे? द्रव्यवाचक संज्ञा के, ठीक है। अगला क्या है? समूहवाचक या समुदायवाचक संज्ञा। ये भी क्या है? जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत है, ठीक है। लेकिन ये जातिवाचक का क्या है? अलग पार्ट बना दिया गया है। नाम से ही स्पष्ट है कि इसमें क्या है? समूह। इसमें क्या है? समूह आ रहा है, ठीक है। समूह आने का मतलब है ये किसी ना किसी समूह का बोध करा रहे होंगे, ठीक है। तो समूह का बोध करा रहे हैं तो लिख दे रहे हैं जैसे जाति में क्या होगा? समूह। जैसे आपसे कह दिया जाए सेना, आपसे कह दिया जाए सेना। अब सेना में क्या है? बहुत सारे पुलिस के सिपाही होते हैं, बहुत सारे जवान होते हैं, तो वो किसके रूप में चलते हैं? समूह के रूप में। तो ये कौन सी संज्ञा हो जाएगी? समूहवाचक संज्ञा। या फिर आपसे कह दिया जाए पुलिस, क्या कह दिया जाए? पुलिस। पुलिस में भी क्या है? बहुत सारे सिपाही हैं, जैसे सेना के अपने सिपाही हैं वैसे पुलिस के भी क्या है? अपने सिपाही हैं। किसके रूप में चलती है? समूह के रूप में। तो इसके लिए क्या बोल देंगे? समूह या समुदायवाचक संज्ञा। ऐसे आपसे कह दिया जाए परिवार, परिवार का भी क्या होता है? एक समूह होता है। परिवार में जो सदस्य होते हैं वो किसके रूप में रहते हैं? समूह के रूप में। तो ये भी कौन सी संज्ञा हो जाएगी? समूह या समुदायवाचक संज्ञा। जैसे आपसे बात कर ली जाए टीम की, तो टीम में क्या होते हैं? बहुत सारे खिलाड़ी होते हैं, तो उसके लिए नाम क्या दे दिया? टीम। तो टीम भी किसका बोध कराएगी? समूह या समुदायवाचक संज्ञा का। जैसे यदि आपसे कह दिया जाए सभा, तो सभा में भी क्या होते हैं? बहुत सारे लोग उपस्थित होते हैं, तो इसके कारण ये जो सभा है ये भी क्या हो जाएगी? हमारी समुदायवाचक संज्ञा। या फिर समिति कह दिया जाए, सभा, समिति, ये भी हमारी कौन सी हो जाएंगी? समूह या समुदायवाचक संज्ञा। तो आप लोगों के लिए बताया है कि जातिवाचक संज्ञा क्या होती है, तो आप लोगों के लिए बताया जातिवाचक संज्ञा ऐसी संज्ञा होती है जो किसी पर्सनल जाति का बोध कराती है। ठीक है, जैसे आदमी, आदमी क्या है, कोई भी हो सकता है, नदी कोई सी भी नदी हो सकती है, पर्वत कोई सा भी पर्वत हो सकता है, पेड़ पता नहीं कौन सा पेड़ है। ठीक है, इसने क्या करा, एक जाति दे दी है, इसका मतलब ये सभी हमारे किसमें है, जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण। अब जातिवाचक संज्ञा के लिए पुनः हम कितने भागों में बांट देते हैं, दो भागों में। पहला वाला भाग कौन सा है, द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा का मतलब क्या होता है कि जहाँ पे पदार्थ का बोध होता है। पदार्थ कैसी अवस्था में होगा, या तो द्रव अवस्था में या फिर कैसी अवस्था में हो सकता है, ठोस अवस्था में हो सकता है। ठीक है, जैसे जितनी भी धातुएं होती हैं सभी हमारी किसके अंतर्गत काउंट की जाती हैं, द्रव्यवाचक संज्ञा के। जैसे सोना हो गया, ठीक है, लोहा हो जाएगा, ठीक है, पीतल हो जाएगी, कॉपर हो जाएगी, ये सभी के सभी किसमें आ जाएंगे, द्रव्यवाचक संज्ञा में। तरल की बात कर लें तो पेट्रोल है, ठीक है, दूध है, पानी है, तेल है, ये सारे के सारे क्या हैं, तरल हैं। तो तरल भी हमारे किसमें आ जाएंगे, द्रव्यवाचक संज्ञा में। ठीक है, रसोई घर में प्रयुक्त होने वाली जो भी वस्तुएं हैं वो भी किसके अंतर्गत काउंट की जाती हैं, द्रव्यवाचक संज्ञा के। जैसे आटा हो गया, घी हो गया, नमक हो गया, तो ये भी हमारी किसमें काउंट की जाएंगी, द्रव्यवाचक संज्ञा में। अगला जो इसका पार्ट है वो कौन सा है, समूहवाचक या समुदायवाचक संज्ञा। तो समूहवाचक या समुदायवाचक संज्ञा का मतलब होता है कि ऐसे संज्ञा शब्द जो किसी जाति का तो बोध कराते हैं लेकिन होते किसमें हैं, समूह के रूप में होते हैं। तो ऐसे संज्ञा शब्द कहलाते हैं समूहवाचक या समुदायवाचक संज्ञा। जैसे सेना, सेना में क्या है, बहुत सारे ऑफिसर्स भी होते हैं और कांस्टेबल भी होते हैं। इसका मतलब उनका जो समूह है उसके लिए हमने क्या कह दिया, सेना कह दिया। एक सैनिक के लिए हम सेना को थोड़ा लगाएंगे, सेना में क्या है, बहुत सारे सैनिक होने चाहिए, तो समूह का बोध कराएंगे। ऐसे पुलिस हो जाएगा। परिवार में भी क्या होते हैं, दो या दो से अधिक मेंबर होते हैं, तब वो किसका बोध कराते हैं, परिवार का बोध कराते हैं। टीम में भी क्या होते हैं, बहुत सारे खिलाड़ी होते हैं। सभा में बहुत सारे लोग इकट्ठे होते हैं, समिति में भी बहुत सारे लोग इकट्ठे होते हैं। तो ये क्या हो गया हमारा समूह या समुदायवाचक संज्ञा। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जातिवाचक संज्ञा और द्रव्यवाचक संज्ञा में क्या अंतर होता है, ठीक है, यदि आपसे प्रश्न कर दिया जाए कि जातिवाचक संज्ञा और द्रव्यवाचक संज्ञा में अंतर क्या होता है, तो जातिवाचक और द्रव्यवाचक संज्ञा में प्रमुख अंतर ये होता है कि अगर हम द्रव्यवाचक संज्ञा को उसके समूह से अलग कर दे रहे हैं, द्रव्यवाचक जो संज्ञा है इनके उदाहरणों को क्या कर रहे हैं हम, इनके समूह से क्या कर दे रहे हैं, अलग कर दे रहे हैं। तो अलग करने के बाद में इनका जो नाम आता है वो अपनी जाति का ही नाम आता है, ठीक है, अपने परिवार का ही नाम आता है। जबकि यदि हम क्या कर रहे हैं, जातिवाचक संज्ञा में से इनके समूह को क्या कर रहे हैं, अलग कर दे रहे हैं, किसी समूह के लिए अपने पार्ट से क्या कर दे रहे हैं, अलग अलग कर दे रहे हैं, तो उनका जो नाम है वो क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। जैसे आपसे बात की जाए कि हमारे पास में क्या है, एक बर्तन है जिसमें एक लीटर क्या है, पानी है। अब उसमें से यदि हम एक लीटर पानी में से आधा लीटर पानी क्या कर दे रहे हैं, अलग कर दे रहे हैं, तो अलग किया हुआ जो हिस्सा उसके लिए भी हम क्या बोलेंगे, पानी ही बोलेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि उसकी मूल अवस्था से अगर हमने क्या करा, परिवर्तन कर दिया, तो परिवर्तन वाला जो भाग है वो भी क्या नाम कहलाया, पुराना वाला ही नाम कहलाया। तो इसका मतलब ये कौन सी संज्ञा थी, द्रव्यवाचक संज्ञा। जैसे आपके सामने क्या है, लिखा हुआ है कि पेड़। अब पेड़ में क्या है, पेड़ के लिए अगर हम छोटे-छोटे हिस्सों में काट दें तो छोटे-छोटे हिस्सों में काटने के बाद में क्या है, वो पेड़ नहीं कहलाएगा, फिर क्या कहलाएंगे, उसके अलग भाग कहलाएंगे। इसका मतलब क्या है, वो हमारी क्या हो जाएगी, जातिवाचक संज्ञा। तो जातिवाचक संज्ञा को यदि अपने समूह से विखंडित कर दिया जाए तो वो क्या होती है, उसका पुराना नाम नहीं रहता है, उसका नाम क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। जबकि द्रव्यवाचक संज्ञा में ऐसा नहीं रहता है। ठीक है, जैसे आपके पास में एक लोहे की रॉड है, उसके आप क्या है, बहुत सारे टुकड़े कर देंगे तो उसका जो नाम है वो क्या रहेगा, लोहा ही रहेगा, नाम में कोई परिवर्तन नहीं होगा। इस कारण यहाँ पर कौन सी संज्ञा होगी, द्रव्यवाचक संज्ञा। और ये सारी की सारी कैसी हैं, ये सारी की सारी कैसी हैं, मूर्त संज्ञाएं हैं। इनके लिए हमने देखा है पानी, पानी हम सभी लोगों ने देखा है। तो देखने का मतलब क्या है, देखने का मतलब ये हो जाएगा या तो ये क्या होंगी, व्यक्तिवाचक संज्ञा होंगी, या फिर कैसी होंगी, जातिवाचक संज्ञा। ठीक है, अब हमें पता है ये जो पानी होता है वो क्या है, लिक्विड है। जितने भी सारे लिक्विड हैं वो कौन सी अवस्था में आते हैं, द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं संज्ञा के तीसरे और अंतिम भेद की ओर। संज्ञा का जो तीसरा और अंतिम भेद है वो कौन सा है, भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा का मतलब क्या होता है, नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि ऐसे विकारी शब्द, ऐसे विकारी शब्द जो संज्ञा के भाव का बोध कराते हैं, ऐसे विकारी शब्द जो संज्ञा के भाव का बोध करा रहे होंगे उनके लिए हम लोग क्या बोल देंगे, भाववाचक संज्ञा। तो लिख दे रहे हैं स्टेटमेंट, ऐसे विकारी शब्द, ऐसे विकारी शब्द जो संज्ञा के भाव का बोध कराते हैं, भाव का बोध कराते हैं, कॉमा भाववाचक संज्ञाएं कहलाती हैं। ठीक है, उदाहरण की यदि हम बात करें, उदाहरण की यदि बात करें फॉर एग्जाम्पल जैसे अमीरी या फिर गरीबी या फिर बुढ़ापा या जवानी या बचपन या सुख या दुख या प्रेम, ये सारे के सारे क्या हैं हमारे भाववाचक संज्ञा के उदाहरण। तो भाववाचक संज्ञा का मतलब आप लोगों के लिए बताया कि भाववाचक संज्ञा ऐसे संज्ञा शब्द होते हैं जो हमारे मन में किसका बोध कराते हैं, भाव का। आपके लिए एक बात और भी बताई है कि जो भाववाचक संज्ञाएं होती हैं वो कैसी होती हैं, अमूर्त। अमूर्त का मतलब होता है जिनकी पिक्चर, जिनकी पिक्चर हमें दिखाई ना दे, जिनकी जो पिक्चर है मतलब चित्र है वो हमें दिखाई नहीं देती है, लेकिन हम उनके लिए महसूस कर सकते हैं कि यहाँ ऐसा हो सकता है। जैसे आपसे कहा जाए अमीरी, कि आप लोगों ने क्या अमीरी देखी है, तो हम लोग कहेंगे नहीं देखी है, लेकिन क्या हम इसके लिए महसूस कर सकते हैं कि अमीरी क्या चीज़ होती है और गरीबी क्या चीज़ होती है। ठीक है, तो इनका चित्र अगर कोई हमसे बनाने को कहे कि आप अमीरी का चित्र बनाइए या फिर गरीबी का चित्र बनाइए, तो हम लोग इसके लिए बना के नहीं दिखा सकते हैं। जैसे यदि आपसे बात की जाए बुढ़ापा या जवानी, तो आप लोगों से कोई कहे कि आप लोग बुढ़ापा का चित्र बना के दिखाइए या फिर जवानी का चित्र बना के दिखाइए, तो आप लोग बना देंगे? नहीं बनाएंगे, लेकिन आप लोग महसूस कर सकते हैं कि हाँ बुढ़ापा कौन सी अवस्था होती है, जवानी कौन सी अवस्था होती है। ऐसे ही आपसे यदि बात की जाए बचपन, तो आप लोगों से कहा जाए कि आप बचपन का चित्र बनाइए, तो बचपन का चित्र आप लोग बना सकते हैं? बिल्कुल नहीं बना पाएंगे, लेकिन हाँ हम लोग महसूस कर लेंगे कि बचपन की अवस्था कौन सी होती है। ऐसे यदि बात करें सुख है या दुख है या फिर प्रेम है, तो इन सभी का क्या है, ये जो इनका जो भाव है वो हमारे मन में आ जा रहा है। ठीक है, हमें पता लग रहा है इनका भाव कैसा होगा। लेकिन अगर कोई हमसे ये कहे कि आपके लिए प्रेम का चित्र बनाना है या सुख का चित्र बनाना है या फिर दुख का चित्र बनाना है, तो हम लोग बना के नहीं दिखा पाएंगे। तो जिनका चित्र बना के हम लोग नहीं दिखा पा रहे होंगे उनके लिए हम कौन सी संज्ञा बोल देंगे, भाववाचक संज्ञा। तो ये हमारी तीनों संज्ञाओं के जो भेद थे वो क्या हो गए, कंप्लीट। आइए संज्ञा से रिलेटेड कुछ और फैक्ट हैं जिनके लिए हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। पहला जो फैक्ट है, कुछ संज्ञा शब्द जो, कुछ संज्ञा शब्द जो शब्द जो देखने में देखने में जातिवाचक लगते हैं, जातिवाचक लगते हैं, परंतु परंतु होते व्यक्तिवाचक हैं, होते व्यक्तिवाचक हैं। ठीक है, ये क्या है, फैक्ट है। आप लोगों के लिए कुछ क्या करा रहे हैं, फैक्ट। संज्ञा से रिलेटेड क्या है, कुछ फैक्ट हैं जो आप लोगों से स्टेटमेंट के तौर पर एग्जाम में पूछ लिए जा सकते हैं। तो पहला जो फैक्ट है वो क्या है, पहला फैक्ट हमें ये बताना चाह रहा है कि कुछ संज्ञा शब्द जो देखने में तो क्या लगेंगे, जातिवाचक, लेकिन वास्तव में ये होती कैसी हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञाएं। ठीक है, कैसे करके होते हैं, आइए उदाहरण के माध्यम से हम लोग इन्हें जानने का प्रयास करते हैं। जैसे आपके सामने कोई उदाहरण लिखा हुआ है, फॉर एग्जाम्पल पहला कि शुक्ल जी ने शुक्ल जी ने शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का साहित्य का इतिहास इतिहास लिखा है। शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा है। अब हम लोग यहाँ पर चेक कर रहे हैं, आप लोगों से यदि क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि यहाँ पर एक स्टेटमेंट देगा, स्टेटमेंट वो ये देगा कि शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा है। आपके लिए ये बताना है कि ये जो शुक्ल शब्द है, ये जो शुक्ल शब्द है इसमें कौन सी संज्ञा होगी। तो आप लोग तो ये कहोगे कि व्यक्तियों के नाम के आगे क्या लिखा होता है, शुक्ल लगा होता है। तो कहने का मतलब ये होगा कि शुक्ल एक क्या है, जाति है, शुक्ल एक क्या है, जाति है। तो आप लोग आसानी से बता दोगे ये कौन सी संज्ञा होगी, जातिवाचक संज्ञा। लेकिन ऐसा नहीं है। तो आपके लिए जो पॉइंट डलवाया है वो यही डलवाया है कि कुछ संज्ञाएं देखने में तो कैसी होती हैं, जातिवाचक, लेकिन वो वास्तव में होती कैसी हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब ये हमें पता है कि जो हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा है, हिंदी साहित्य का जो इतिहास लिखा है वो किसने लिखा है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। हिंदी साहित्य के इतिहास में आपने पढ़ा होगा कि हिंदी साहित्य का जो इतिहास है वो किसके द्वारा लिखा गया है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा लिखा गया है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। तो हमें ये पता लग गया कि यहाँ पर जो शुक्ल शब्द है वो किसके लिए प्रदर्शित हो रहा है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल के लिए। तो हम लोग समझ गए कि ये जो शुक्ल शब्द है, शुक्ल का मतलब यहाँ पे आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। इसका मतलब ये जो शुक्ल शब्द है इसमें जो संज्ञा है वो कौन सी हो जाएगी? व्यक्तिवाचक संज्ञा। कौन सी संज्ञा हो जाएगी? व्यक्तिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा। ऐसे ही यदि हम दूसरे उदाहरण की बात करें, आपके सामने कोई दूसरा उदाहरण लिखा हुआ है, जैसे फॉर एग्जांपल नंबर टू कि पंडित जी पंडित जी भारत के प्रथम, पंडित जी भारत के प्रथम प्रधान मंत्री थे। आपके सामने उदाहरण दिया हुआ है कि पंडित जी भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। अब आपके लिए ये स्टेटमेंट देगा और इसमें आपसे सीधे सीधे ये पूछेगा कि यहाँ पर ये जो पंडित शब्द है इसमें कौन सी संज्ञा होगी, ये जो पंडित शब्द है इसमें कौन सी संज्ञा होगी। तो हम लोग तो ये सोचते होंगे कि पंडित क्या है, जाति होती है जिनमें क्या है बहुत सारे पंडितों के प्रकार आते हैं, ठीक है। तो हम लोग आसानी से सोच के ये बता सकते थे कि यहाँ पर जो संज्ञा है वो कौन सी होगी, जातिवाचक संज्ञा होगी। लेकिन हमें एक बात ये भी तो पता है कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू कौन थे? भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। इसका मतलब ये है कि ये जो एग्जाम्पल है इसके माध्यम से हमें ये पता लग रहा है कि जो पंडित जी हैं वो कौन से पंडित जी की बात चल रही है, पंडित जवाहरलाल नेहरू की, जो कि वो क्या है, व्यक्ति का नाम है, जो कि क्या है, किसी व्यक्ति का नाम है। इसका मतलब यहाँ पर जो संज्ञा है वो कौन सी हो जाएगी, व्यक्तिवाचक संज्ञा। संज्ञा कौन सी हो जाएगी, व्यक्तिवाचक संज्ञा। जैसे कि ऊपर के उदाहरण में आपके लिए पता है कि शुक्ल का मतलब क्या है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। किसकी बात चल रही है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की। ये क्या है, किसी व्यक्ति का नाम है, और जब व्यक्ति का नाम, इसका मतलब संज्ञा कौन सी हो गई, व्यक्तिवाचक संज्ञा। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला जो फैक्ट नंबर टू है, फैक्ट नंबर टू है, फैक्ट नंबर दो, वो क्या है कि कुछ संज्ञाएं कुछ संज्ञा देखने में, कुछ संज्ञा देखने में जातिवाचक, कुछ संज्ञा देखने में व्यक्तिवाचक लगती हैं, देखने में व्यक्ति वाचक लगती हैं, कॉमा परंतु परंतु वे जातिवाचक होती हैं, परंतु वे जातिवाचक होती हैं, परंतु वे जातिवाचक होती हैं। तो कहने का मतलब ये है कि हमारे सामने कोई एग्जाम्पल लिखा हुआ होगा, एग्जाम्पल से देखने से हमें ये पता लग रहा होगा कि जो संज्ञा है वो कैसी है, व्यक्तिवाचक संज्ञा, लेकिन वास्तव में वो वहां पर होगी कौन सी, जातिवाचक संज्ञा। आइए उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे उदाहरण लिख दिया, फॉर एग्जाम्पल पहला कि देश को को हानि हानि जयचंदों से, देश को हानि जयचंदों से होती है, देश को हानि जयचंदों से होती है। अब वो क्या करेगा, एग्जामिनर जो प्रश्न देगा वो क्या कर देगा, जयचंद के नीचे क्या कर देगा, अंडरलाइन कर देगा। अब आपसे पूछेगा कि यहाँ पर ये जो जयचंद शब्द है इसमें कौन सी संज्ञा होगी। तो हमें तो देखने में ये लग रहा है कि ये किसी व्यक्ति का नाम है, तो व्यक्ति का नाम समझकर हम यहाँ पर कौन सा ऑप्शन टिक कर देते, व्यक्तिवाचक संज्ञा का। लेकिन जो व्यक्तिवाचक यहाँ पर जो जयचंद है, जयचंद का मतलब होता है, जयचंद का मतलब होता है विश्वासघाती व्यक्तियों का समूह, ठीक है, विश्वासघाती व्यक्ति, विश्वास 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 घाती व्यक्ति। जयचंद का मतलब क्या होता है? विश्वासघाती व्यक्ति। इसका मतलब ये हो रहा है किसी पर्सनल विश्वासघाती व्यक्तियों की बात ना चल के बहुत सारे विश्वासघाती व्यक्तियों की बात चल रही है। तो बहुत सारे विश्वासघाती व्यक्तियों की बात चल रही है, इसका मतलब ये जो जयचंद शब्द है इसमें यहाँ पर संज्ञा कौन सी हो जाएगी? जातिवाचक संज्ञा। कौन सी संज्ञा हो जाएगी? जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा। वैसे भी यदि हम बात करें यहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा क्यों नहीं होगी, तो व्यक्तिवाचक संज्ञा इसीलिए नहीं होगी क्योंकि यहाँ पर जयचंद का बहुवचन क्या हो जा रहा है? जयचंदो। तो जहाँ कभी भी हमें बहुवचन शब्द दिख जाए तो हम लोग आसानी से समझ सकते हैं कि वहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा तो बिल्कुल भी नहीं होगी। तो फिर कौन सी हो जाएगी? जातिवाचक संज्ञा। आइए एक और उदाहरण की बात करते हैं। उदाहरण नंबर दो, आज के समय में, आज के समय में, आज के समय में हरिश्चंद्रों की, हरिश्चंद्रों की कमी नहीं है। आज के समय में हरिश्चंद्रों की कमी नहीं है। अब आपके लिए क्या करेगा, जब ये प्रश्न देगा तो प्रश्न में हरिश्चंद्रों के नीचे क्या कर देगा? अंडरलाइन कर देगा। अब आपसे पूछेगा कि जो हरिश्चंद्र शब्द है यहाँ पर कौन सी संज्ञा होगी। तो देखने के बाद में, एग्जाम्पल देखने के बाद में हमें तो ये लगेगा कि जो हरिश्चंद्र शब्द है यहाँ पर, ये जो हरिश्चंद्र शब्द है इसमें कौन सी संज्ञा होगी। तो हमें तो ऐसा लग रहा है ये पर्सनल किसी व्यक्ति का क्या है, नाम है। तो नाम सोचकर हम लोग कौन सी संज्ञा लगा देते, नाम सोचकर हम लोग लगा देते कि यहाँ पर कौन सी संज्ञा होगी, व्यक्तिवाचक संज्ञा। लेकिन आप लोग एक बात ये चेक करिए, हरिश्चंद्र का मतलब होता है सत्य बोलने वाले व्यक्ति, तो ये हरिश्चंद्रों का मतलब हो जाएगा सत्य बोलने वाले व्यक्तियों का समूह, सत्य बोलने वाले व्यक्ति, सत्य बोलने वाले व्यक्ति। अब किसी पर्सनल व्यक्ति का तो नाम दिया हुआ नहीं है, पर्सनल व्यक्ति का नाम दिया हुआ ना होने के कारण ये जो हरिश्चंद्रो शब्द है यहाँ पर जो संज्ञा है वो कौन सी संज्ञा हो जाएगी? जातिवाचक संज्ञा। वैसे भी हम चेक कर ले रहे हैं, अगर हरिश्चंद्र होता तो उसमें कौन सी संज्ञा होती? व्यक्तिवाचक संज्ञा, हरिश्चंद्र एक ही थे। लेकिन यहाँ पर हरिश्चंद्र का क्या कर दिया है? बहुवचन। तो जहाँ पर भी अगर व्यक्तिवाचक संज्ञा का क्या हो जाए, बहुवचन हो जाए, तब वो किसमें पहुंच जाती है? जातिवाचक संज्ञा में। ये जो संज्ञा है वो कौन सी हो जाएगी? जातिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा। ठीक है, तो आइए आगे बढ़ते हैं, कुछ और भी फैक्ट हैं संज्ञा से रिलेटेड।
जातिवाचक संज्ञा से, जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाना। जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाना। ठीक है, अब हम लोग क्या कर रहे हैं, जातिवाचक संज्ञा से किसका निर्माण कर रहे हैं, भाववाचक संज्ञा का। तो जब कभी भी हमें जातिवाचक संज्ञा को किसमें बदलना हो, भाववाचक संज्ञा में, तो हम लोग क्या करते हैं, लास्ट में प्रत्यय जोड़ देते हैं। प्रत्यय का मतलब होता है शब्दों के बे अंश जो कि कहाँ है, लास्ट में जुड़ते हैं, उनके लिए हम क्या बोलते हैं, प्रत्यय बोल देते हैं। ठीक है, जैसे लिखा हुआ है आपके सामने मित्र। मित्र क्या है, एक जाति है, किसी पर्सनल मित्र का नाम नहीं लिया जा रहा है, तो मित्र में कौन सी संज्ञा हो जाएगी, जातिवाचक संज्ञा। यदि हम इसके लास्ट में कौन सा प्रत्यय जोड़ दें, ता प्रत्यय जोड़ दें, तो ता प्रत्यय जोड़ने के बाद में ये क्या हो जाएगा, मित्रता। क्या हो जाएगा, मित्रता। और मित्रता का ये क्या होता है, भाव होता है। तो भाव होने के कारण मित्रता शब्द में कौन सी संज्ञा हो जाएगी, भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। ठीक है, ऐसे ही यदि हम अगले उदाहरण की बात करें, जैसे लिखा हुआ है शत्रु। अब शत्रु क्या है, एक जाति है, पता नहीं कौन सा शत्रु हो सकता है। ठीक है, उसमें क्या करें हम, लास्ट में ता प्रत्यय जोड़ दें, तो ये भी क्या हो जाएगा, शत्रुता। क्या हो जाएगा, शत्रुता। तो शत्रुता के भी क्या होता है, एक भाव होता है। तो भाव होने के कारण यहाँ पर भी कौन सी संज्ञा हो जाएगी, शत्रुता में भाववाचक संज्ञा। तो ये कौन सी है, जातिवाचक संज्ञा। इनके लास्ट में हम क्या जोड़ दे रहे हैं, प्रत्यय जोड़ रहे हैं। कौन से, ता प्रत्यय जोड़ रहे हैं। तो प्रत्यय जोड़ने के बाद में जो शब्द बन रहे हैं उनके लिए हम क्या बोलते हैं, भाववाचक संज्ञा। ठीक है, जैसे आपके सामने उदाहरण लिखा हुआ है स्त्री। स्त्री क्या है, एक जातिवाचक संज्ञा है, पता नहीं कौन सी स्त्री हो सकती है, कोई भी हो सकती है। ठीक है, अब स्त्री में हम क्या जोड़ रहे हैं, तो प्रत्यय जोड़ दे रहे हैं। तो तो प्रत्यय जोड़ने के बाद में ये क्या हो जाएगा, स्त्रीत्व। क्या हो जाएगा, स्त्रीत्व, या फिर ऐसे ही नारीत्व। तो स्त्रीत्व क्या भी क्या होता है, एक भाव होता है। भाव का बोध कराने के कारण यहाँ पर ये जो स्त्रीत्व शब्द है इसमें भी कौन सी संज्ञा हो जाएगी, भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। तो ये क्या थे कुछ जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण, जिनके लिए हमने किसमें बदला था, भाववाचक संज्ञा में। तो आज की कक्षा में इतना ही। आशा करता हूँ आप लोगों के लिए ये क्लास बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगले पार्ट में हम लोग हिंदी का ये जो दूसरा टॉपिक है इसका वो सर्वनाम के लिए लेकर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।